गुड मॉर्निंग, I am from लोकमान नितेला के स्कूल, Students of Class Nursery, हम लोग आज नर्सरी, we are going to start third week copy, third week copy में हम लोग को क्या लिखना है और कैसे लिखना है, आइए इसको सीखते हैं, सबसे पहले हम अभी तक छोटा, बड़ा, छोटी, बड़ी, छोटा हूँ, बड़ा हूँ लिख हैं, आज हम लोग रीसे रिशी लिखेंगे, रीसे रिशी आपको कैसे लिखना है, इसको देख लिजे, ये रीसे रिशी आपको उल्टक के की तरह बनाना है, और एससे में सर्कल हो जाएगा, ठीक है, इसको आपको इसी तरीके से लिखना है, फिर से मैं बता दे रहे हूँ री से रिशी In each line, you are right Only four letters, री से रिशी In next page, ए से एडी ठीक है? ए से एडी आपको लिखना है ए से एडी कैसे बनेगा? पहले आ की तरह curve लेके ऐसे फिस लंटिंग लाइन, then one curve from here इधर से आपको एक curve लेना है तो ए से एडी अब आए से एड़क, आए से एड़क कैसे लिखेंगे? पहले स्टेंडिंग लाइन, then वो, स्लिपिंग लाइन, then one curve and slunting line, one curve from this side अब मात्रा लगेगी इसके उपर कैसे? slunting line and a small circle ऐसे एड़क एक line में चार से ज़्यादा नहीं लिखेंगे, only four and don't cross the line below ये नीचे वाली line के आपको नीचे नहीं लिखना ओके, आ से ओखली आ आपको आता है बनाना, उसी तरीके से आ बनेगा ओसे ओखली ठीक है? ये वाले में आपको four times लिखना है, ओसे ओखली अब ओसे ओरत भी ओसे ओखली की तरह ही है उसमें दो मात्रा लग जाएगी पहले की तरह सरिफ चार बार लिखना है आपको अंग से अंगूर, छोटा बना के उपर बिंदी अंग से अंगूर और आहा खाली नाव A, B, C, D नाव यू आर, know how to write A, B, C, D तो अब उसकी practice के लिए उसको हम लोग कुछ सही से लिखना आजाए अब लोग यहाँ पर A, B, C, D फिर से लिखेंगे nursery में alphabet की practice बार बार करते है with writing improvement के लिए क्योंकि अभी तक आप लोग block letter big block वाली copy में one inch block वाली copy में लिखता है इसलिए four line copy में लिखने के लिए आपको बार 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 practice करनी है for your good handwriting E for elephant इसी तरह से Q, R, C, D E, M, G, H, I, J, K, L M, N, O, P Q, R, S, T U, V, W, X, Y, Z U, V, W and X और Y, Z इसके आपको में practice करनी है अभी आपके लिए U curve लेना है V slanting line W slanting line up, down, another slanting line then X then Y slanting line small slanting line big sleeping line slanting line sleeping line Z now your ABCD has been finished okay do practice again in next pages and in maths in first page we are going to write 1, 2, 3 2, 1, 2, 40 1, 2, 40 1, 2, 3 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 1, 0, 10, 9 के नीचे हमेशा 0 आता है, remember that, okay, now 1, 1, 11, 1, 2, 12, ऐसे आपको पूरा, 1, 2, 40, and in next page, 1, 2, 50, complete करना है, Again, you will write 1, 2, 50, 1, block difference 11, 21, then 31, then 41, then your counting will be finished, up to 50, 50 तक के आपकी काँटिंग कम्प्ली रजाएगी, Okay children, good day and complete your work with very good handwriting. Good day to all.